प्यारे बच्चों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी आप लोग कर रहे होंगे। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं साइंस के क्वेश्चन का जो भी है वो मैं सॉल्यूशन देने वाला हूं, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि हूबहू आपके बोर्ड एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बट नंबरिंग जो होता है वो चेंज रहेंगे, ठीक है। तो आइए एक एक क्वेश्चन देखते हैं और उनका हम आंसर समझने की पूरी कोशिश करते हैं। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर पहला प्रश्न देख सकते हैं। पहला प्रश्न क्या कहता है कि किस प्रकार के श्वसन से अधिक ऊर्जा जो होती है वो मुक्त होती है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वायवीय श्वसन से अधिक ऊर्जा मुक्त होती है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दूसरा प्रश्न क्या कहता है। दूसरा प्रश्न कहता है कि जीवन की एक महत्वपूर्ण विशेषता है, जीवन की एक महत्वपूर्ण विशेषता क्या है, विशेषता क्या है? वृद्धि, यानी हमारा जो जीवन होता है जीवन में हमेशा वृद्धि होता ही रहता है, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखते हैं तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न क्या कहते हैं बच्चों? तो यहाँ पे तीसरा प्रश्न देख सकते हैं। तीसरा प्रश्न कहता है कि ग्लाइकोलाइसिस होता है, ग्लाइकोलाइसिस होता है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? कोशिका द्रव्य में होता है, ठीक है। आज बच्चों अब हम क्या करते हैं, अगला प्रश्न ले लेते हैं। यहाँ पे चौथा प्रश्न। चौथा प्रश्न क्या कहता है कि कौन सा एंजाइम वसा पर क्रिया करता है, कौन सा एंजाइम वसा पर क्रिया करता है, ऐसा पूछा जा रहा है बाबू। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लाइपेज हो जाएगा, यानी ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे पांचवा प्रश्न देख सकते हैं। पांचवा क्या कहता है कि मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर की स्थिति तथा स्थिति तथा संतुलन का अनुरक्षण करता है, है ना, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। अग्र मस्तिष्क, अनुमस्तिष्क या मध्य मस्तिष्क या इनमें से सभी, आपको बताना इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, यानी अनुमस्तिष्क करता है ऐसा, ठीक है। वही हम बात करते हैं छठा प्रश्न की। छठा कहता है कि किस पौधे में रंध्र अनुपस्थित होता है, किस पौधे में रंध्र अनुपस्थित होता है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो कनेर में, ठीक है। अगर मैं आपको बता दूं कि इसका अगर आप लोग पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो जल्दी से जाइए गूगल में सर्च कर लीजिएगा Pankaj study centre dot com, वहाँ से आप लोग क्या कीजिएगा पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है, ओके। तो आइए हम यहाँ पे क्या करते हैं, सातवां प्रश्न ले लेते हैं। सातवां प्रश्न कहता है कि रक्त में ऑक्सीजन का वाहक है, रक्त में ऑक्सीजन का वाहक क्या है, ऐसा पूछा जा रहा है ना। तो सात का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, है ना, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C correct answer haemoglobin, okay. कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत, ओके। वहीं हम बात करते हैं अगला प्रश्न की। अगला प्रश्न यानी आठवां प्रश्न क्या कहता है, जरा देख लीजिए। आठवां प्रश्न कहता है कि बीज विकसित आ, क्या कहता है कि बीज विकसित होता है, बीज विकसित होता है, ऐसा पूछा जाए, इसका करेक्ट आंसर कहाँ होता है? तो बाबू तो ये हो जाएगा बीज बीजांड से, ओके। वहीं हम बात करते हैं नौमा। नौमा क्या कहता है कि ग्रहणी भाग है, ग्रहणी भाग है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा छोटी आंत में ग्रहणी भाग है, यानी ग्रहणी किस आंत का भाग है ऐसा पूछा जा रहा है बाबू, तो छोटी आंत का भाग है। वहीं हम बात करते हैं दसवां। दसवां कहता है कि पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का स्रोत है, है ना, पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का स्रोत है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू सूर्य प्रकाश हो जाएगा, ठीक है।
तो आपने इसका करेक्ट आंसर समझ लिया, हमारे पास क्या हो जाएगा, सूर्य प्रकाश हो जाएगा, ठीक है। वही हम बात करते हैं प्रश्न क्रमांक ग्यारह की। तो ग्यारह क्या कहता है कि निम्नलिखित में कौन अलैंगिक जनन संचारित रोग है। कहता है कि निम्नलिखित में कौन अलैंगिक जनन संचारित रोग है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, बी और सी दोनों। तो बी में देख लो यहाँ पे क्या है हमारे पास, तो बाबू सुजाक है, और सी में क्या है, एड्रेस है, ठीक है। तो ये हमारे पास हो जाएगा, ये एड्रेस नहीं एड्स होगा, ठीक है, ओके, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। तो आपने इसको समझ लिया। <clears throat> अब हम क्या करते हैं, अगला प्रश्न ले लेते हैं। तो प्रश्न क्रमांक यहाँ पे क्या आता है बारह, मानव का उद्भव स्थान है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, तो वही हम बात करते हैं इसका आंसर की, तो इसका आंसर हो जाएगा बाबू अफ्रीका, ठीक है। वही हम बात करते हैं प्रश्न क्रमांक तेरह की। तो तेरह कहता है कि मानव गुर्दे का आकार होता है, मानव गुर्दे का आकार होता है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो सेम के बीज की तरह होता है वैसे गुर्दा यानी किडनी का, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, तो तेरह का करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ पे देख सकते हैं सेम के बीज के आकार की तरह, है ना। तो यहाँ ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। वहीं हम बात करते हैं चौदह, चौदह कहता है कि तालाब किस प्रकार का पारिस्थितिक तंत्र है। तालाब देखो बाबू, तालाब जो होता है कृत्रिम भी होता है और प्राकृतिक भी होता है, यानी मानव निर्मित भी होता है, है ना, और प्राकृतिक भी होता है, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बाबू, देखो इसका करेक्ट आंसर अगर मेरे हिसाब से कहोगे तो कृत्रिम होगा, लेकिन आपके बुक में दिया गया है प्राकृतिक, क्योंकि हम लोग तालाब जो होते हैं, तालाब को हम लोग बनाते हैं, है ना। तो इस हिसाब से कहा जाए तो हम तो कृत्रिम बोलेंगे, और आपके बुक में दिया गया है प्राकृतिक, देख लेना दोनों में से कौन जो आपको अच्छा लगे वो लगा लेना, ठीक है। वही हम बात करते हैं <clears throat> पंद्रह की। तो पंद्रह कहता है कि भारत में उत्पादित प्रत्यावर्ती विद्युत धारा की आवृत्ति है। तो बाबू ये है पचास हर्ज, है ना। कहने का मतलब है कि ये जो बिजली जो बहती है ना, वो टेढ़ी मेढ़ी बहती है, ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है। तो ये एक सेकेंड में लगभग पचास हर्ज बार ये टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है, ओके। वहीं हम बात करते हैं सोलह की। तो सोलह क्या कहता है, स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए आ, किसका उपयोग होता है। तो बाबू हम किसका उपयोग करते हैं, प्रिज्म का उपयोग करते हैं, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। वहीं हम बात करते हैं सत्रह की। तो सत्रह कहता है कि विद्युत हीटर के तार की कुंडली बनी होती है, विद्युत हीटर के तार की कुंडली बनी होती है, तो बाबू नाइक्रोम की बनी होती है। वहीं हम बात करते हैं अठारह की। अठारह कहता है कि अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है, अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है, ऐसा आपसे पूछा जाए, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कोयला, ठीक है। वहीं हम बात करते हैं उन्नीस के। उन्नीस कहता है किसी चालक तार से प्रवा, प्रवाहित विद्युत धारा में गतिशील कण होते हैं, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है ना। तो उन्नीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू electron, option C correct answer है। वहीं हम बात करते हैं बीस की, बीस कहता है कि वोल्ट बराबर होता है, वोल्ट बराबर आपसे ऐसा पूछा जा रहा है कि क्या होता है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है, ठीक है। वही हम बात करते हैं कि इक्कीस, इक्कीस कहता है कि फोटोग्राफी कैमरा अभिदृश्यक होता है, फोटोग्राफी कैमरा अभिदृश्यक होता है, ऐसा पूछा जा रहा है। तो बाबू इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू उत्तल लेंस, है ना। फोटोग्राफी कैमरा के अंदर जो होता है ना उत्तल लेंस लगा रहता है और हमारे आंख में भी उत्तल लेंस होता है, ठीक है। चलिए अगला हम बात करते हैं, समझ लिया जो क्वेश्चन कहता है कि विद्युत आवेश के प्रवाह की दर को क्या कहते हैं, है ना। तो आप कहेंगे बाबू विद्युत धारा कहते हैं। विद्युत आवेश प्रवाह की दर को क्या कहते हैं, तो विद्युत धारा कहते हैं। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। वही हम बात करते हैं तेईस की। तेईस यहाँ पे क्या कहता है कि जिंक ब्लेड निम्नलिखित में किस धातु का अयस्क है। जिंक ब्लेड जो होता है वो निम्नलिखित में किस धातु का अयस्क है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू जेड एन का, ठीक है। वही हम बात करते हैं अगला, अगला हमारे पास चौबीस ओजोन का आणविक सूत्र होता है। ओजोन का आणविक सूत्र आपसे ऐसा पूछा जा रहा है, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ओ थ्री हो जाएगा। वही हम बात करते हैं पच्चीस की। पच्चीस का था कि पीएच का कौन सा मान क्षारक विलयन का निरूपित करता है, है ना। पीएच का कौन सा मान क्षारक विलयन का निरूपित करता है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो बाबू इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तेरह, यानी ऑप्शन सी करेक्ट आंसर, क्योंकि क्षारक जो होता है ना, क्षारक का मान जो होता है वो सबसे सात से अधिक होता है, ठीक है, और अम्ल का जो मान होता है वो सात से कम होता है, इस बात को ध्यान रखना। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा पच्चीस का। वही हम बात करते हैं छब्बीस। छब्बीस कहता है कि जल के एक अणु में हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन परमाणु की संख्या का अनुपात क्या होता है, आपसे ये पूछा जा रहा है। जल के एक अणु में हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन परमाणु की संख्या का अनुपात आपसे पूछा जा रहा है, तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो प्यारे बच्चों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर, ठीक है। तो जैसे कि एच टू ओ बोलते हैं ना, एच टू ओ, तो यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है, दो है, और ऑक्सीजन कितना है यहाँ पे, एक है, है ना। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि जल के अणु में हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, तो हाइड्रोजन यहाँ पे दो है और ऑक्सीजन यहाँ एक है, इसीलिए हमने क्या किया, दो अनुपात एक कर दिया, ठीक है। आपने इसको समझ लिया। सत्ताईस क्या होगा बाबू, सत्ताईस का आंसर क्या हो जाएगा। सत्ताईस कहता है कि अम्लीय ऑक्साइड के विलयन का पीएच मान क्या होगा, अम्लीय ऑक्साइड के अम्लीय ऑक्साइड के विलयन का पीएच मान क्या होगा, ऐसा पूछा जा रहा है बाबू। तो सत्ताईस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चार, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो सत्ताईस का हो जाएगा ऑप्शन डी। वही हम बात करते हैं अट्ठाईस की। अट्ठाईस कहता है कि सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ कौन है, हीरा होगा, है ना, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है, ठीक है। हीरा क्या है, ये अधातु है और ये अधातु होते हुए बहुत चमकता है, ठीक है। वही हम बात करते हैं उनतीस, उनतीस कहता है कि सिल्वर आयोडाइड का रंग कैसा होता है, सिल्वर आयोडाइड का रंग कैसा होता है आपसे पूछा जा रहा है ना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पीला होता है। तो अब हम बात करते हैं अगला की, अगला यानी तीस की। तीस कहता है कि शोषण किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, तीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू उष्माक्षेपी, ठीक है। वही हम बात करते हैं अगला की। अगला कहता है जल, सॉरी जल में घुलनशील भस्म कहलाता है। जल में जो घुल जाता है वो भस्म क्या कहलाता है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्षार, ठीक है। वही हम बात करते हैं बत्तीस की। बत्तीस कहता है कि निम्नलिखित में किस तत्वों, निम्नलिखित में से किस तत्वों में संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या सबसे अधिक होती है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो बत्तीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट आंसर, यानी एल्युमिनियम, ठीक है। वही हम बात करते हैं, अब यहाँ पे हम देखेंगे प्रश्न क्रमांक तैंतीस को। तैंतीस कहता है कि निम्नांकित में कौन विजातीय यौगिक है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है बाबू। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्लास्टर ऑफ पेरिस, क्योंकि ये इन इन चारों में से ये अलग जाति का है, बाकी ये तीनों जो है ना एक जाति का है। जैसे कि चूना पत्थर, संगमरमर, घड़िया, ये तीनों एक जाति का है। क्यों? क्योंकि ये तीनों के तीनों जो है ना कैल्शियम कार्बोनेट से बनता है, जबकि ये जो प्लास्टर ऑफ पेरिस है ना ये कैल्शियम सल्फेट से बनता है, ठीक है। तो आपने इसको समझ लिया, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, है ना। तो तैंतीस आपने समझ लिया, तो तैंतीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या? Option B. वही हम बात करते हैं चौंतीस की। चौंतीस कहता है कि मिल्क ऑफ मैग्नीशियम का पीएच मान होता है। मिल्क ऑफ मैग्नीशियम का पीएच मान क्या होता है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है, है ना। तो चौंतीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दस दशमलव पाँच, यानी ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, है ना, चौंतीस का। तो चौंतीस का डी हो गया। आइए हम बात करते हैं पैंतीस। पैंतीस क्या कहता है कि सल्फर की संयोजी सेल में इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है। सल्फर की संयोजी सेल में इलेक्ट्रॉन की संख्या आपसे पूछा जा रहा है बाबू, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर का ऑप्शन डी छः, ठीक है। वही हम बात करते हैं छत्तीस की। छत्तीस कहता है कि निम्नलिखित तत्वों में किसकी आयन ऊर्जा अधिकतम है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो छत्तीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू ऑप्शन ए करेक्ट आंसर, है ना, सी एल की, क्लोरीन की, ओके। वही हम बात करते हैं सैंतीस। सैंतीस का था कि आवर्त सारणी के प्रथम आवर्त में तत्वों की संख्या, आवर्त सारणी के प्रथम आवर्त में तत्वों की संख्या है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो सैंतीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, यानी दो। वही हम बात करते हैं अगला प्रश्न की, ठीक है। तो अगला प्रश्न ले लेते हैं। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे हमारे पास अगला प्रश्न क्या है, अड़तीस। अड़तीस कहता है कि द्वितीय आवर्त में तत्वों के लिए कौन सा सेल बाह्यतम सेल है, ये आपसे पूछा जा रहा है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखो बाबू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी एन सेल, ठीक है ना। के एल एम एन ये सब क्या है, सेल के नाम है, ओके। जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालिएगा तो उसमें ये सब आता है, इस विधि से निकाला जाता है, ओके। अब हम बात करते हैं उनचालीस की, ठीक है। तो उनचालीस यहाँ पे कहता है कि किसी तत्वों में दो सेल है, किसी तत्वों में दो सेल है और दोनों ही इलेक्ट्रॉन से पूर्णतः भरे हुए हैं, वह तत्व है। कौन सा तत्व होगा ये ऐसा आपसे पूछा जा रहा है बाबू, तो नियॉन होगा, ठीक है। आइए अब हम बात करते हैं किसका? तो चालीस का। चालीस कहता है कि निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक क्रियाशील हैलोजन है? निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक क्रियाशील हैलोजन है, आपसे ये पूछा जा रहा है, है ना। तो चालीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? चालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए अगला हम बढ़ते हैं, अगला ले लेते हैं बाबू। इकतालीस कहता है कि पौधे में उत्सर्जी पदार्थ निम्न में से कौन है? पौधे में उत्सर्जी पदार्थ निम्न में से कौन है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, है ना। देखो बच्चे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी हो जाएंगे, है ना, रेजिन, गोंद या टैलिन, ठीक है, ये सब हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं बयालीस की। बयालीस क्या कहता है यहाँ पे देख लो, बयालीस कहता है कि निम्न में से कौन हेटेरोक्राइन ग्रंथि है? हेटेरोक्राइन ग्रंथि है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है, है ना। तो बयालीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा वृषण। वहीं हम बात करते हैं तैंतालीस की। तैंतालीस कहता है कि निम्नलिखित में कौन पुरुष हार्मोन है? निम्नलिखित में कौन पुरुष हार्मोन है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है ना, पुरुष हार्मोन, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तैंतालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू यहाँ पे टेस्टोस्टेरोन, ठीक है ना, क्या है? टेस्टोस्टेरोन है, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे बाबू चौवालीस की। चौवालीस कहता है कि किण्वन क्रिया पाई जाती है, किण्वन क्रिया पाई जाती है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है ना। तो चौवालीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू ईस्ट में, ठीक है। वही हम बात करते हैं पैंतालीस की। पैंतालीस कहता है कि मस्तिष्क उत्तरदायी है, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, है ना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू, एक मिनट, तो प्यारे बच्चों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हृदय स्पंदन के लिए, शारीरिक संतुलन के लिए और सोचने के लिए, इन सभी के लिए इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर पैंतालीस का हो जाएगा ऑप्शन डी। वही हम बात करते हैं छियालीस। छियालीस कहता है कि प्रकाश संश्लेषण होता है, प्रकाश संश्लेषण होता है बाबू, तो छियालीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, है ना। तो देखो बाबू छियालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दिन में, प्रकाश संश्लेषण होता है, हाँ दिन में होता है, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं सैंतालीस की। सैंतालीस की शरीर में भोजन का पाचन किस प्रकार की अभिक्रिया है, शरीर में भोजन का पाचन किस प्रकार की अभिक्रिया है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है ना। तो सैंतालीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सैंतालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उपचयन। वही हम बात करते हैं अड़तालीस की। अड़तालीस कहता है कि एक स्त्री में कौन से लिंग गुणसूत्र मिलते हैं, एक स्त्री में कौन से लिंग गुणसूत्र मिलते हैं, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एक्स एक्स, ठीक है। तो अड़तालीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो option B is the right answer. वही हम बात करते हैं उनचास की। तो उनचास यहाँ पे कहता है कि गार्ड कोशिका की कौन सी भित्ति मोटी होती है, गार्ड कोशिका की कौन सी भित्ति मोटी होती है, है ना। तो उनचास का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? भित्री, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर। वही हम बात करते हैं पचास। पचास कहता है कि वायुमंडल में नाइट्रोजन की मात्रा होती है, वायुमंडल में आपसे पूछा जा रहा है कि नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? आपको पता ही होगा, क्या ये मैं छोड़ दूं या आपको बता दूं, है ना। नहीं सही रहेगा, बता ही देते हैं, है ना। अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन होता है, ठीक है। चलिए वहीं हम बात करते हैं इक्यावन की प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है, प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है, ये आपसे पूछा जा रहा है ना।
इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सूर्य प्रकाश। वही हम बात करते हैं बावन की। बावन कहता है कि ओजोन के अणु में ऑक्सीजन की परमाणु संख्या होती है। ओजोन के अणु में ऑक्सीजन की परमाणु संख्या कितनी होती है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू तीन होती है, ठीक है। वही हम बात करते हैं कितना तिरपन, तिरपन की, ओके। तो तिरपन कहता है कि पौधे में प्रकाश संश्लेषण की स्थान है, पौधे में प्रकाश संश्लेषण का स्थान है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है ना। तो तिरपन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, है ना? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। वही हम बात करते हैं चौवन की। चौवन कहता है कि लैटेक्स, लैटेक्स सामान्यतः कहाँ पाया जाता है? लैटेक्स सामान्यतः कहाँ पाया जाता है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है ना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इनमें सभी में पाया जाता है, है ना। पीपल में, है ना, पीला कनेर में, बरगद में, इन सभी में लैटेक्स पाया जाता है, ओके। अब बात करते हैं पचपन की। पचपन कहता है कि मानव मूत्र में यूरिया की प्रतिशत मात्रा होती है, यूरिया कितना प्रतिशत होती है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है बाबू। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो पचपन का सी। वही हम बात करते हैं छप्पन। छप्पन क्या कहता है जरा देख लो। छप्पन कहता है कि भ्रमण का विकास होता है, भ्र भ्रण का विकास होता है ना, भ्रण नहीं होगा, ये भ्रूण होगा, ठीक है, गलती लिख दिया है, भ्रूण का विकास होता है, ऐसा होना चाहिए, ठीक है। तो भ्रूण का विकास कहाँ होता है? जैसे कि पेट में जब बच्चा पलता है तो बच्चा बच्चा नहीं कहलाता, उस समय भ्रूण कहलाता है। और ये भ्रूण का विकास कहाँ होता है, ये आपसे अंडाशय में, योनि में, गर्भाशय में या फैलोपियन ट्यूब में, ठीक है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गर्भाशय में, ओके। तो छप्पन का हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर। आइए अब हम बात करते हैं बाबू, अगला प्रश्न ले लेते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है यहाँ पे जरा देख लो, है ना। छप्पन हो गया। संतावन देखो, निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का प्रयोग किया जाता है, यानी जिसमें निकट दृष्टि दोष हो जाता है उसमें किस प्रकार का लेंस का उपयोग हम करते हैं, ऐसा पूछा जा रहा है बाबू। तो अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं और दूरदृष्टि दोष में उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं, है ना। चलिए अब हम बात करते हैं अंठावन की। अंठावन कहता है लेंस की क्षमता का मात्रक होता है बाबू, तो डायोप्टर होता है ना। तो option B correct answer, dioptre गलती लिखा हुआ है, डायोप्टर लिख दिया है ना। तो अंठावन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। चलिए अब हम क्या करते बाबू, अगला प्रश्न ले लेते हैं। ये आपने समझ लिया। अब हम बात करते हैं उनसठ की, है ना। तो उनसठ क्या कहता है जरा देख लो, प्रकाश का चाल न्यूनतम होता है, यानी न्यूनतम यानी कम होता है। तो प्रकाश का चाल कम किसमें होगा, इसमें बताना है आपको, निर्वात में या जल में या वायु में या कांच में। बाबू कांच में न्यूनतम होगा, क्योंकि कांच का इन सभी से घनत्व जो है ना वो ज़्यादा है, यानी अपवर्तनांक क्या है सबसे ज़्यादा है इसमें, ओके।
अब बात करते हैं बाबू यहाँ पे प्रश्न क्रमांक साठ की। साठ कहता है कि लेंस की आवर्धन का ऐसा ही मात्रक होता है। बाबू लेंस के आवर्धन का ऐसा ही मात्रक जो होता है ना, कुछ भी नहीं होता है, कोई मात्रक नहीं होता है, इसलिए हम इसको क्या बोलेंगे, मात्रविहीन बोलेंगे, यानी कोई मात्रक नहीं तो इसका हम बोलेंगे मात्रविहीन, ठीक है। चलिए आपने समझ लिया इसको। अब हम बात करते हैं इकसठ की। इकसठ क्या कहता है कि किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा प्रतीत होता है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है बाबू। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, काला दिखाई देता है, ठीक है। वही हम बात करते हैं बासठ। बासठ कहता है कि अवतल दर्पण की फोकस दूरी होती है, अवतल दर्पण की फोकस दूरी होती है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है बाबू, तो ऋणात्मक होती है। वही हम बात करते हैं तिरसठ की। तिरसठ कहता है किसी दर्पण से हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है, यानी किसी दर्पण से, यानी ऐसा पूछना चाहिए कि किस दर्पण से हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है ना। तो तिरसठ का करेक्ट आंसर होगा बाबू ऑप्शन ए। उत्तल लेंस में आप देखिएगा, जैसे आप साइडे मिरर के रूप में करते हैं तो उसमें जो चेहरा रहता है तो वैसा नहीं दिखाता बल्कि छोटा करके दिखाता है, है ना। अब हम बात करते हैं कि चौंसठ। चौंसठ कहता है कि प्रकाश का प्राथमिक वर्ण है, प्रकाश का प्राथमिक वर्ण कौन है, ये ऐसा पूछा जा रहा है ना। तो चौंसठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या बाबू, नीला, हरा, लाल या इनमें से सभी। बाबू इनमें से सभी है, ठीक है। प्राथमिक वर्ण यानी वर्ण का मतलब रंग हुआ, ठीक है। तो चौंसठ का हो जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर। वही हम बात करते हैं कि सॉरी हाँ, तो आप पैंसठ की बात करते हैं। पैंसठ कहता है कि प्रतिरोधकता का ऐसा मात्रक क्या होता है। देखो बाबू प्रति प्रतिरोध का ऐसा ही मात्रक होता है ओम, लेकिन प्रतिरोधकता का ऐसा मात्रक होता है ohm metre. Option A correct answer हो जाएगा पैंसठ का, ठीक है। तो पैंसठ का ऑप्शन ए। वही हम बात करते हैं छियासठ की। छियासठ कहता है कि अनवीकरणीय ऊर्जा है बाबू, अनवीकरणीय ऊर्जा है ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। इनमें से बताना कि अनवीकरणीय ऊर्जा कौन है, तो बाबू कोयला से प्राप्त ऊर्जा अनवीकरणीय ऊर्जा होता है, ठीक है। यहाँ पे सड़सठ कहता है कि ईंधन है, ईंधन क्या है बाबू, सीएनजी है या एलपीजी है या लकड़ी है या इनमें से सभी है, है ना, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो सड़सठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू ईंधन इनमें से सभी है, तो सड़सठ का डी हो जाएगा। आइए अब हम क्या करते हैं, अड़सठ ले लेते हैं। तो अड़सठ क्या कहता है बाबू, यहाँ देख लो, अड़सठ कहता है कि अरे यार हाँ, अड़सठ कहता है कि जीवाश्म ईंधन का उदाहरण है, जीवाश्म ईंधन का उदाहरण है, इसमें से आपको बताना कि कौन है, है ना। तो अड़सठ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, पेट्रोलियम और कोयला, ये दोनों हो जाएगा, यानी ए और बी दोनों हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं उनहत्तर की। उनहत्तर कहता है कि अमोनिया क्लोराइड का जलीय विलयन होता है, अमोनिया यानी एन एच थ्री का जलीय विलयन होता है, क्या होता है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है ना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अम्लीय। ओके, अब हम बात करते हैं सत्तर की। सत्तर कहता है कि किस किस पीएच मान वाला विलयन सबसे अधिक अम्लीय होता है? किस पीएच मान वाला विलयन सबसे अधिक होता है ना, सबसे अधिक अम्लीय होगा, ऐसा पूछ रहे हैं। तो सबसे अधिक अम्लीय क्या है? जिसका जा कम रहेगा, है ना, पीएच मान उसका वो ज़्यादा अम्लीय होता है, तो इसमें एक होना चाहिए, है ना। तो सत्तर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए। देखो बाबू, जैसे आप जानते हैं कि सात से ऊपर जो भी होता है वो क्षारीय होता है, और सात से कम जो भी होता है वो अम्लीय होता है, और सात के बराबर उदासीन होता है। तो सात से कम जो भी आएगा, तो इसमें कम तो चार भी है, दो भी है, तीन भी एक है, लेकिन सबसे ज़्यादा कम इसमें एक है, तो ये ज़्यादा अम्लीय होगा ना। तो सत्तर का ए हो जाएगा। वही हम बात करते हैं इकहत्तर का। इकहत्तर कहता है कि एथाइन में कार्बन कार्बन परमाणुओं के बीच कितने सहसंयोजक बंधन होते हैं। ये सब समझाए हुए हैं, ठीक है। आप लोग तो अभी प्रैक्टिस कर रहे हैं, ठीक है, सेट दे रहे हैं, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। वही हम बात करते हैं बहत्तर की। बहत्तर कहता है क्यू क्यूप्राइट निम्नलिखित में किस धातु का एक्स है, ऐसा पूछ रहा है ना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? कॉपर का। वही हम बात करते हैं कि तिहत्तर की कमरे के ताप पर द्रवावस्था में रहने वाली अधातु पूछ रहा है, धातु नहीं पूछ रहा है, यहाँ पे अधातु पूछ रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ब्रोमीन। ब्रोमीन क्या है? अधातु है। तो तिहत्तर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। अब बात करते हैं चौहत्तर, आवर्त सारणी में आवर्तों की संख्या होती है। आवर्त सारणी में आवर्तों की संख्या पूछ रही, वर्ग नहीं पूछ रही है ना। तो सात आवर्त होते हैं और अठारह वर्ग होते हैं ना। तो इसका चौहत्तर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएंगे। वही हम बात करते हैं पचहत्तर की। पचहत्तर का दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है? लैक्टिक अम्ल पाया जाता है क्या? तो देखो इसमें से देख लो, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो पचहत्तर का ऑप्शन सी। अब हम बात करते हैं छिहत्तर। छिहत्तर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? छिहत्तर यहाँ पे कहता है कि निम्नांकित में किस धातु को किरोसिन किरोसिन में डुबो कर रखते हैं? सोडियम धातु को किरोसिन तेल में डुबो कर रखते हैं, नहीं तो ये टेम्परेचर पे आने के बाद ये जलने लगता है ना। तो छिहत्तर का हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर। अब हम बात करते हैं सतहत्तर की। सतहत्तर क्या कहता है देख लो। सतहत्तर कहता है कि वह धातु जो सिर्फ अम्लराज में घुलते हैं, हैं मतलब वह धातु सिर्फ अम्लराज में घुलते हैं वो क्या है, ऐसा आपसे पूछ रहा है ना। तो सतहत्तर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? ए यू। वही हम बात करते हैं अठहत्तर। अठहत्तर कहता है लैंग लौंग तेल किस प्रकार का सूचक है? लौंग तेल किस प्रकार का सूचक है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? गंधीय, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर। अब हम बात करते हैं उनासी। उनासी कहता है कि घरेलू गैस एलपीजी का प्रमुख अवयव है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है ना। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या बाबू? ब्यूटेन। वही हम बात करते हैं अस्सी का। तो अस्सी का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, है ना। तो अस्सी का आंसर मैं आपसे पूछूंगा, बोलूँगा कि निम्नलिखित में कौन जीवाश्म ईंधन है, तो आपको कमेंट करके बताना है कि कौन है, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है। अगर आप लोग इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं बाबू तो गूगल में सर्च कर लीजिएगा pankaj study centre dot com, वहाँ से इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।